निमोनिया, वहाँ पर निमोनिया फैलता जा रहा है, यानी सांस की बीमारी होती जा रही है, अधिकतर वो बच्चों में होती जा रही है। तो एक चिंता का विषय है और इस वजह से आपको दो तीन दिन लगातार आपको फार्मा के शेयरों में तेज़ी के संकेत देखने को मिले। नमस्कार, आप देख रहे हैं deep search 6 और आज बात करेंगे सर फार्मा के शेयरों के बारे में और बात करेंगे कि जिस भी कंपनी के पास अधिकतर अच्छे अच्छे पोर्टफोलियो होते हैं, यानी कि उनके काम, यानी कि एक कंपनी कुछ एक काम कर रही है लेकिन उसके साथ साथ उसके पास बहुत सारे उसी तरीके से काम है, तो वो कंपनी बेस्ट है, ये आप समझ सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए रिलायंस इंडस्ट्री, उसके पास कितना काम है, पेट्रोल हो, गैस हो, एफएमसीजी हो, टेलीकॉम हो, टेक्सटाइल हो, कई काम है उसके पास। तो उस वजह से क्या है, उस कंपनी की वैल्यू बढ़ जाती है। और उसी तरीके से सिर्फ एक कंपनी है, सिर्फ उसके पास सिर्फ टेक्सटाइल का ही वर्क है, तो वो वहीं इस पर सीमित सी हो जाती है। पर टेक्सटाइल में भी जैसे वो धागों पे काम कर रही हो, अलग-अलग कॉटन पे काम कर रही हो, अलग-अलग डिजाइन में काम कर रही हो, तो फिर वो, वो उस तरीके से भी बढ़ जाती है। तो कहने का मतलब है कि जिस कंपनी के पास अपना पोर्टफोलियो, अपना व्यापार करने की स्थिति अच्छे अच्छे तरीक़ों से होंगे, उसके पास उतने ज़्यादा कस्टमर होंगे, और जब ज़्यादा कस्टमर होंगे तो उसकी सेल्स ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। सर देखो सर, चाइना में आ रहा है निमोनिया, वहाँ पर निमोनिया फैलता जा रहा है, यानी सांस की बीमारी होती जा रही है, अधिकतर वो बच्चों में होती जा रही है। तो एक चिंता का विषय है और इस वजह से आपको दो तीन दिन लगातार आपको फार्मा के शेयरों में तेज़ी के संकेत देखने को मिले। इसमें मैं किसी भी फार्मा के शेयर के बारे में आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको एक चीज़ बता रहा हूं, क्योंकि ये दिसंबर की चीज़ें, यानी कि नवंबर के एंड के बाद मैंने आपको एक संकेत दिए थे, ये जनवरी में दे दिए थे कि इस टाइम कुछ ऐसी कोविड जैसी कुछ चीज़ें हो सकती हैं। अब काफ़ी लोग सोचेंगे सर ये कैसे आप इस चीज़ को बताते हो। देखो सर, ये तो आप पूछो मत कैसे बताते हो, तो एक अलग तरीके की चीज़ें होती हैं, वो मैं आपको क्या बताऊं, बस आपको समझना है कि ये चीज़ें जो अब चीन से निकल कर आ रही है, सर कोविड कहाँ से निकल कर आया था, ये इतना ज़्यादा हाईलाइट क्यों हो रहा है कि निमोनिया जो चीन में है ये इतना ज़्यादा हाईलाइट क्यों हो रहा है, क्योंकि हमने देख लिया कोरोना, कोविड, ये भी चीन की तरफ से ही जो चीज़ें बताई जा रही है उधर से आया था, तो ये चीन से दोबारा निमोनिया आ रहा है और वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है, इसमें गंभीरता वाली चीज़ें आ रही हैं और श्वास वाली चीज़ें फैलती ज़्यादा है, ये आपको समझना है। तो भारत सरकार यानी स्वास्थ्य विभाग हमारा क्या कर रहा है, यानी स्वास्थ्य मंत्रालय, तो स्वास्थ्य मंत्रालय हो गया अलर्ट।
अब जितनी भी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, उन्होंने एडवाइजरी जारी कर दी है, चाहे वो राज्य हो या केंद्रीय शासित राज्य हो, वहाँ पर स्वास्थ्य मंत्रालय के विचारों के साथ बात हो गई है और वो देख रहे हैं कि अस्पतालों में पूर्णतया इस संबंधित जो भी जो निकल कर आ रही है न्यूज़ वहाँ संबंधित या हमारे पास वो चीज़ें किस तरीके से हैं, यानी उसकी सारी सुचारू रूप से जानकारी नॉलेज ले रही है। ये क्यों कर रही है? क्योंकि भारत इस अगर ये चीज़ें होती हैं तो उससे लड़ने के लिए तैयार हो जाएं। तो भारत ने पहले कदम कस लिए हैं। तो जब इस तरीके से भारत पूरे इंडिया में इस तरीके से कदम कसेगा तो वहाँ पर क्या होगी, मेडिसिन की ज़रूरत होगी, वहाँ पर अलग-अलग मेडिसिन इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होगी, है ना, हेल्थ इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होगी। तो वहाँ पर क्या होगा, ये फार्मा का जो कंपनियाँ भी हैं वो थोड़ा सा इफेक्ट डालेगी और वो अपने द्वारा उन मैन्युफैक्चरिंग जो भी संबंधित बीमारी उससे बढ़ाएगी। तो जब ये चीन से निमोनिया देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर आपको स्वास्थ्य के ऊपर स्वास्थ्य मंत्रालय अलर्ट हो गया है और उन्होंने जितने भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं उसके अंदर अपनी चीज़ों को बता दिया और वो चीज़ें हो रही हैं, चेक हो रहा है। तो यहाँ भी मंत्री हैं जो हैं हॉस्पिटल में चेकिंग चल रही है कि भाई क्या-क्या चीज़ें हमारे पास है या नहीं है, तो उसको हम लड़ने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो ये छोटा लग सकता है आपको क्योंकि यहाँ पर तो नहीं है, लेकिन भाई फैलने की वाली चीज़ें वाली है ना, तो हाँ अलर्ट तो होना ही पड़ेगा। तो इसी तरीके से शेयर मार्केट जब भी आपको कुछ अंदेशे हो जाए उसके लिए अलर्ट रहिए, है ना सर। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि सर ये तो मैंने स्वास्थ्य का आपको बता दिया, ये चीज़ें हो रही हैं। दूसरा मैंने अभी आपको पोर्टफोलियो वाली चीज़ें बताई थी। सर ये क्यों कह रहा हूँ मैं आपको अलर्ट होना चाहिए। देखो सर, एक न्यूज़ जो निकल कर आई थी Vodafone idea में सरकार अपना स्टेक जो बेच भी सकती है, डॉट ने विनिवेश मंत्रालय को चीज़ें भेजी हैं, वो लोग हल्के पे ले रहे हैं। देखो सर, हल्के पे लेना या ना लेना वो हमारे ऊपर हो सकता है, लेकिन न्यूज़ हमारे सामने, ये मैं आपको अपने दूसरे चैनल पर बता के चला हूँ। देखो सर, Vodafone idea के पास सिर्फ अभी फोर जी है और उसे भी वो उन्नत करता जा रहा है। इनके हर क्वार्टर में सब्सक्राइबर ख़त्म होते जा रहे हैं। ये डॉट भी चिंतित है इससे और हम भी चिंतित हैं क्योंकि हमारे पास भी इसके शेयर थे। मेरे पास तो ज़रा है नहीं इसके शेयर, मैं आपको बता दूं। लेकिन फिर भी एक ऐसी चीज़ हमें इसके अंदर देखने को मिली कि जिस कंपनी को सरकार ने संभाला वो ही इसके अंदर से अगर इस तरीके से निकले तो ये निगेटिव है या पॉजिटिव, ये सोचने वाला एक विषय बन जाता है। लेकिन हमें क्या देखना है कि आगे जाकर इसके अंदर उजाले कैसे होंगे। लोग पूछते सर अब क्या होगा, तो सर अब इसका सिर्फ न्यूज़ से ही भला होगा, या तो फाइव जी लाए या फंड लाए, उस न्यूज़ से भला होगा, या सरकार अपनी रणनीति को चेंज करे, या विनिवेश मंत्रालय कुछ अच्छी और चीज़ बता दे या निगेटिव बता दे, तो उस तरीके से ये शेयर चलने वाला है। तो ज़्यादा इसके अंदर आपको अपने को इन्वॉल्व नहीं करना है, समझ के चलना है कि सरकार ने ये चीज़ें भेजी। देखो सर एक चीज़ और बताऊं मैं आपको, जैसे एयरटेल है, अब एयरटेल के पास इतने सब्सक्राइब बढ़ते जा रहे हैं, जियो के पास भी बढ़ते जा रहे हैं, पर एयरटेल के अंदर एक पोर्टफोलियो है बड़ा सा। एक तो सर फाइबर, दूसरा डीटीएच, तीसरा, वो नेटफ्लिक्स जैसी चीज़ों को डीटीएच के माध्यम से या उनके फाइबर के माध्यम से, नेट जो चलता है उसके माध्यम से वो फ्री भी कर रही है। इस तरीके के भी प्लान आ रहे हैं, चौदह सौ निन्यानवे रुपये के प्लान भी आ रहे हैं। तो उसके पास पोर्टफोलियो बहुत ज़्यादा है। इसी तरीके जियो के पास भी, जियो का फाइबर है, डीटीएच भी देख सकते हैं, अलग-अलग चीज़ें उसके पास है, नेट फ्री है। लेकिन Vodafone idea के पास आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक सिम, और वो सिम भी फोर जी। तो Vodafone idea के पास इतनी सारी चीज़ें तो नहीं है जिस चीज़ के पूरे भारत में जियो और एयरटेल अपनी साम्राज्य को, अपने पोर्टफोलियो को फैलाकर बैठ रहा है। इसलिए छोटी सी चीज़ बताइए, आपको समझना है। और Vodafone idea के पास तो अभी फाइव जी भी नहीं है, और Vodafone idea के पास बहुत सारा कर्जा है और फंड की दरकरार है। और तीसरा ये इसके ऊपर ये आ गया है कि सरकार इसके अंदर से ये कर सकती है। तो मैंने आज आपको पोर्टफोलियो वाली चीज़ बताई है कि अगर इसके पास फाइव जी भी आए तो वो तो पहले ही सबके पास भी है, ये भी आपको समझना है। हाँ, कुछ दिनों तक के तो वो रंगीनता बाहर दिखाएंगे अगर फंड आया, फाइव जी आया। फिर भी मैंने आपको एक, एक मैंने आपको एक प्रतिस्पर्धा वाली चीज़ें देखकर बता दी है, जो जियो के फाइबर, नेट, डीटीएच है ना सर, सिम, इसी तरीके से एयरटेल के पास और ये Vodafone idea के पास नहीं है। तो समझने वाली स्थितियों के साथ आगे निकलना है। देखो सर, मेरा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है sarthak Bazar se, उसके अंदर आज आपको एक नए शेयर पर वीडियो देखने को मिलेगी जिसका नाम है एस ई पी सी यानी श्रीराम ई पी सी। उसके अंदर एक वीडियो बनाई है। दूसरा आपको कोल इंडिया के ऊपर वीडियो बनाई है उसके अंदर, और तीसरा आपको I R F C और I R C T C के बारे में समझाया है। तो उन रणनीतियों को भी समझना आपको बहुत ज़रूरी होता है। और यहाँ पर आपको बड़े फूक फूक कर कदम Vodafone idea में देखने हैं, और जिस तरीके से निमोनिया चीन में आ रहा है उससे आपको फार्मा के शेयरों के अंदर अपनी चीज़ों को देखना है। और दूसरी तरफ मैंने आपको बता दिया, स्वास्थ्य मंत्रालय अलर्ट हो गया है और पूरे भारत में दिशा निर्देश जारी हो गए हैं। चेकिंग चल रही है कि वो पर्याप्त सुविधा हमारे पास है या नहीं है, और नहीं होगी तो फिर उस सुविधा को कायम किया जाएगा। तो लड़ने के लिए हम तैयार हैं। तो यहाँ फार्मा की सेक्टर अच्छे चलने की उम्मीद हो रही है। तो सर फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।